Hello everyone, my name is Nikhil and welcome to the channel. आज के वीडियो DDA यानी दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी के रिक्रूटमेंट के रिगार्डिंग है। नौ अलग अलग तरीके की नौकरियां आई हुई हैं और इतनी खूबसूरत खूबसूरत नौकरियां हैं। सेक्शन ऑफिसर की हो, पटवारी की हो, असिस्टेंट की हो, बहुत खूबसूरत खूबसूरत नौकरियां निकली हुई हैं। ऐसी भी नौकरियां हैं जिसको कोई ट्वेल्थ पास अप्लाई कर सकता है और ऐसी कई सारी नौकरियां जिनको ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं। तो बहुत अच्छी नौकरी है, पूरे के पूरे देश के नागरिक इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में पूरी डिटेल पे डिस्कशन करने वाले हैं हम लोग इसी नौकरी के ऊपर। तो DDA के अंदर 687 वेरियस यानी लगभग नौ अलग अलग तरीके की पोस्ट निकली हुई है, ठीक है। इन सारे पॉइंट्स पे हम लोग डिस्कशन करेंगे। Notification, eligibility, examination pattern, previous year papers. इसका एलिजिबिलिटी पैटर्न काफ़ी बड़ा है, इसलिए वीडियो को मैं दो हिस्से में बना रहा हूँ। आज के इस वीडियो में हम लोग इतना देखेंगे, बाकी अगले वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कट ऑफ, सिलेबस, पैटर्न, हर एक चीज़ का डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं उसके अंदर, ठीक है। चलिए डेट पे आ जाते हैं। डेट की बात करें तो इस फॉर्म को भरने का जो स्टार्टिंग का डेट है वो है तीन जून 2023। इस फॉर्म को भरने का लास्ट डेट दो जुलाई 2023 है शाम को छः बजे। इसका नोटिफिकेशन अभी आउट हो चुका है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप इसका अप्लाई भी कर सकते हो, नोटिफिकेशन भी इसका डाउनलोड कर सकते हो। अप्लाई करने की जो लिंक है वो तीन तारीख को खुलेगी, नोटिफिकेशन डाउनलोड करने की लिंक आपकी अभी से अवेलेबल है, ठीक है। एग्जामिनेशन की बात करें तो एक अगस्त से लेकर के तीस सितंबर के बीच में आपका एग्जामिनेशन होगा। इतना लंबा समय इसलिए क्योंकि नौ एग्जामिनेशन है, मतलब नौ पोस्ट है और नौ की नौ पोस्ट के लिए अलग एग्जामिनेशन है आपके। तो आपको पूरा का पूरा महीना मिलेगा। आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करोगे उससे आपको पता चलेगा कि आपका कौन सा एग्जामिनेशन डेट होने वाला है, जिसकी अनाउंसमेंट अभी नहीं हुई है, बाद में लोग लेटर ऑन करेंगे, ठीक है। अप्लीकेशन फीस के बारे में बात करें तो अप्लीकेशन फीस हज़ार रुपये है जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस के लिए, एससी, एसटी और फीमेल के लिए नील है, जीरो रुपीज़ अप्लीकेशन फीस है। फिजिकली हैंडीकैप्ड बच्चे भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, उनके लिए भी नील है अप्लीकेशन फीस, ठीक है। पोस्ट की डिटेल पे देख लेते हैं तो देखिए मैं आपको बताया था यहाँ पे नौ अलग अलग तरीके की नौकरियां हैं और नौ की नौ नौकरियां अलग तरीके की भी हैं, अलग एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी है, पैटर्न भी अलग है। और इसके बारे में आगे डिटेल बताऊं इससे पहले ये समझ लीजिए कि नौ के नौ अलग एग्जामिनेशन होने वाले हैं आपको। और बहुत ज़्यादा इसके अंदर आपको ये चीज़ समझना है कि इनकी तैयारी करना भी मुश्किल है क्योंकि मटेरियल अवेलेबल नहीं है, कोर्स अवेलेबल नहीं है। लेकिन यहाँ पर अड्डा 24/7 आपके लिए कोर्स लेके आया हुआ है। आपके सामने देखिए स्क्रीन के ऊपर अड्डा 24/7 का आपका बेहतरीन कोर्स है। इसके अंदर जितने पोस्ट है ना, ऑलमोस्ट सभी के लिए उन्होंने कोर्स लॉन्च कर दिया है। आप देख सकते हो 180 घंटे इसके अंदर लाइव क्लासेस मिलने वाले हैं। 180 घंटे तो एक के अंदर मिलने वाले हैं, एक इसके अंदर ऐसी पोस्ट भी है जिसके अंदर 400 घंटे आपको लाइव क्लासेस मिलने वाले हैं। तो आप समझ सकते हो 180 घंटे से 400 घंटे तक आपको मिलेंगे, ठीक है। इसके अलावा इसके अंदर रिकॉर्डेड क्लासेस आपको 24 घंटे अवेलेबल होंगी, आप 24 घंटे देख सकते हो रिकॉर्डेड क्लासेस। एक्सपर्ट्स आपके साथ बैठ के डाउट सॉल्व करवाएंगे आपको और आपको हेल्प करेंगे स्ट्रेटेजी के अंदर। और अभी के लिए ऑफर चल रहा है इसके अंदर कि छः प्लस छः यानी छः मंथ का आप परचेस करते हो, छः मंथ और फ्री मिल जाएगा। यानी अगले साल ही नोटिफिकेशन आती है तो उसकी भी तैयारी आपकी हो जाएगी। या फिर कई बार आपको देखना हो कोर्स, ये चीज़ें एसएससी के से इसका पैटर्न बहुत मैच करता है, तो एसएससी की भी आपकी तैयारी इसके थ्रू हो सकती है। तो ये बहुत ही बेहतरीन है। KNI77 coupon code है, आप वो कूपन कोड यूज़ करके इसके अंदर डिस्काउंट ले सकते हो। अभी आपको फ़ोन में दिखा देता हूँ कैसे डिस्काउंट लेना है। तो जैसे ही आप लिंक के ऊपर क्लिक करोगे आपका सामने ऐप का ये पेज खुल जाएगा सीधा, और ये सामने जो भी चीज़ें दिख रही है ना आपको सब के सब DDA के रिलेटेड है। आप देख सकते हो असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर वाली जो पोस्ट है यहाँ पे, ये आपकी सबसे ज़्यादा पॉपुलर पोस्ट है, जिसका कोर्स एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का है। मैं उसको वहाँ पे क्लिक करके दिखाता हूँ। इसके अंदर आप देख सकते हो 180 घंटे से भी ज़्यादा लाइव क्लासेस इसके अंदर आपकी अवेलेबल है, 2400 घंटे आपके रिकॉर्डेड क्लासेस अवेलेबल है। इसको सस्ते में कैसे लेना है, यहाँ कूपन कोड आप रिमूव करो और यहाँ पर कूपन कोड आप मेरा टाइप कर दो KNI77, अप्लाई कर दो और ये आप ये भी टिक कर देना जहाँ पे आपके कॉइन्स अवेलेबल होंगे। तो आप देखो यहाँ पे मात्र साढ़े सत्रह सौ रुपये में आपको ये कोर्स अवेलेबल हो जाएगा। और आप इसके अंदर देख सकते हो बहुत सारे आपके जेई वाला अगर आपको चाहिए तो जेई के लिए देखिए 400 घंटे से ज़्यादा आपके लाइव क्लासेस मिल रहे हैं। यहाँ पर भी मेरा कूपन कोड चलेगा, यहाँ पे आपको सारे के सारे कोर्सेज और मॉक टेस्ट मिल जाएंगे। तो ये हमने देख लिया। अब हम लोग आ जाते हैं पोस्ट के ऊपर वापस, देखते हैं पोस्ट की क्या क्या डिटेल थी। ठीक है, तो ये आपको दिख गया 9 के 9 पोस्ट। इसके अंदर आपको दिख रहा होगा ग्रुप बी की ये सारी पोस्ट है और ग्रुप सी की ये नीचे वाली 3 पोस्ट है। लेवल 8 मतलब बहुत हाई लेवल नौकरी है, लगभग डीएसपी लेवल की आपकी नौकरी है। लेवल 6 की 2 पोस्ट है ना, ये आपकी सब इंस्पेक्टर लेवल की नौकरी है। तो बहुत अच्छी खासी इसके अंदर अच्छी नौकरियां अवेलेबल है। आपकी 125 सीट्स वाली जो ये नौकरी दिख रही है नंबर 2 पे, इसको कोई ग्रेजुएट अप्लाई कर सकता है। इसके अंदर आपको जो नायब तहसीलदार है इसके, इसको भी कोई भी अप्लाई कर सकता है। और इसके अलावा पटवारी वाली पोस्ट और जूनियर असिस्टेंट जो आपकी पोस्ट है इसको भी कोई भी अप्लाई कर सकता है ग्रेजुएट। अच्छा, ये 9th वाली जो पोस्ट है ना ये 12th वालों के लिए है, इसके अंदर 12th पास भी अप्लाई कर सकता है और बाकी ये 3 पोस्ट ग्रेजुएशन वालों के लिए है। तो आप समझ सकते हो जो भी अच्छी अच्छी इसके अंदर पोस्ट है ना वो सबके अंदर नॉर्मल 12th या फिर ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं। टोटल 687 सीट्स है और बाकी सीट्स की डिटेल आपके सामने है, आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। आपका सवाल आएगा कि क्या एक पोस्ट के लिए अप्लाई करें या फिर मल्टीपल पोस्ट से अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप कितने भी पोस्ट से अप्लाई कर सकते हो, बस आपको फॉर्म अलग अलग भरना पड़ेगा। सपोज करिए आपने पहला फॉर्म में पटवारी के लिए भर दिया तो आपका पटवारी का फॉर्म हो गया, एक हज़ार रुपये लग गए। उसके बाद एक और फॉर्म भरोगे जिसके अंदर आप अकाउंट ऑफिसर के लिए भर दिया, एक और फॉर्म भरोगे जिसमें आपने सेक्शन ऑफिसर के लिए भर दिया, तो तीन हज़ार रुपये हो गए। तीन बार फॉर्म भरना पड़ेगा। अगर आप कैटेगरी के हो, जीरो रुपये से, तब तो सारा ही भर देना इसके अंदर। ठीक है, तो ये आपको समझ में आ गया। एग्जामिनेशन सेंटर क्या होगा? एग्जामिनेशन सेंटर सिर्फ और सिर्फ दिल्ली में होगा, नौकरी भी दिल्ली के अंदर होगी। अब ध्यान से सुनिए यहाँ पर क्या बात है। होता क्या है, ऐसी अच्छी अच्छी नौकरियां जिसके अंदर पूरे देश में कोई भी अप्लाई कर सकता है, इसके अंदर कंपटीशन बढ़ जाता है। अभी मैंने पिछला वीडियो बनाया था रेलवे का, उसके अंदर आपका कर्नाटका के अंदर भी सेंटर है, तमिलनाडु में भी सेंटर है, वहां के भी बच्चे भर देंगे। लेकिन कर्नाटका का बच्चा दिल्ली आके भरेगा ये बहुत कम चांसेस हैं।
तो आपका कंपटीशन कितना कम हो गया, सीट्स भी काफ़ी ज़्यादा है, कोई ग्रेजुएट भी अप्लाई कर सकता है। तो ऐसी नौकरियों को नहीं छोड़ते, बल्कि मैं कहूँगा रेलवे वाले से ऊपर आप इस नौकरी को रखो। इस नौकरी की क्वालिटी भी ऊपर है, सैलरी भी अच्छी है, फ्यूचर भी अच्छा है, दिल्ली में रहोगे, पढ़ाई लिखाई भी अच्छी होगी, मतलब आपके बच्चों की, और आपका लाइफस्टाइल भी अच्छा होगा। समझ में आ रहा है आपको? DDA एक बहुत पावरफुल अथॉरिटी है, DDA बहुत पावरफुल एजेंसी है, ठीक है। उसके अंदर नौकरी करोगे तो बहुत अच्छा रहेगा। और पावरफुल की तो बात गई भाड़ में, एग्जामिनेशन सेंटर ही एक दिल्ली में है, तो इसकी वजह से केवल आसपास के 500 किलोमीटर के बच्चे आएंगे, या फिर आपके राजस्थान, बिहार के और मध्य प्रदेश के यहाँ के बच्चे पहुँचेंगे, और कोई नहीं आएगा। तो कॉम्पिटिशन बहुत कम होने वाला है। इस फॉर्म को आप लोग ज़रूर ज़रूर भरें, ठीक है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पाए जाते हैं, हम लोग एज की बात करते हैं सबसे पहले। तो पहली जो हमारी ये पांच पोस्ट है, इसके अंदर कोई भी तीस साल तक का बच्चा अप्लाई कर सकता है, आप देख सकते हो, ठीक है। और नायब तहसीलदार है, इसके अंदर मिनिमम जो आपका एज है वो 21 होना चाहिए, बाकी सब के अंदर 18 है, ठीक है। और इसके बाद देख लो जेई के अंदर 18 से 27 है, सर्वेयर में 18 से 25 है, पटवारी में 21 से 27 है, और जूनियर असिस्टेंट के अंदर आपका 21 से 27 साल के बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। अब हम लोग आ जाते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन के ऊपर। सबसे पहले बात कर लेते हैं असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर का। एक बात आपको यहाँ पे क्लैरिफाई कर दूं, जब तक मैं परसेंटेज की बात ना करूं, यहाँ पे किसी भी पोस्ट में परसेंटेज का रिक्वायरमेंट है ही नहीं, कितना भी परसेंट आया हो कोई फर्क नहीं पड़ता, पहली बात। दूसरी बात, यहाँ पे ग्रेजुएशन की डिग्री कुछ भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। चलिए इसके बारे में तो मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले अकाउंट ऑफिसर का भी देखो आप, इसके अंदर कोई भी सीए अप्लाई कर सकता है, सीएस कर सकता है, सीडब्ल्यू यानी कॉस्ट एंड वर्क अकाउंटेंट कर सकता है, मास्टर इन फाइनेंशियल कंट्रोल कर सकता है, एमबीए फाइनेंस कर सकता है। समझ में आया? और इक्विवेलेंट का मतलब है कि अगर आपने पीजी डिप्लोमा किया है फाइनेंस में दो साल का कम से कम, तो आप अप्लाई कर देना, ठीक है। इसके अंदर एमकॉम वाले बच्चे नहीं अप्लाई कर सकते हैं पहली वाली पोस्ट के अंदर, बाकी में कर सकते हैं, यहाँ नहीं कर सकते हैं। ये बात मैंने आपको क्लैरिफाई कर दिया। अब हम लोग नेक्स्ट पोस्ट के ऊपर आते हैं, जो कि कोई ग्रेजुएट अप्लाई कर सकता है। और आप देख सकते हो यहाँ पे असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर के अंदर कोई ग्रेजुएट अप्लाई कर सकता है, और बस कंप्यूटर की थोड़ी नॉलेज आपको होनी चाहिए। तो डिग्री की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है आपके कंप्यूटर की, कोई सर्टिफिकेट नहीं चाहिए, बस आपको आना चाहिए। बाकी आपको ग्रेजुएशन में क्या परसेंटेज आए तो कोई फर्क नहीं पड़ता, क्या डिग्री थी बीए बीकॉम बीएससी कोई फर्क नहीं पड़ता, करस्पॉन्डेंस से क्या हो कोई फर्क नहीं पड़ता, आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। समझ में आया आपको? नेक्स्ट हमारा आर्किटेक्चर वाली नौकरी है। इसके अंदर कोई भी जिसने डिग्री लिया है आर्किटेक्ट के अंदर, बीटेक भी किया हो, अप्लाई कर सकता है। मतलब बीटेक नहीं बोलते, सॉरी बी आर्क बोलते हैं उनको, ठीक है। लीगल असिस्टेंट वाले के अंदर कोई भी जो लॉ किया है और तीन साल का एक्सपीरियंस है बार में, वो अप्लाई कर सकता है। नायब तहसीलदार के अंदर कोई ग्रेजुएट अप्लाई कर सकता है जिसके 50% मार्क्स आए हों। बस नायब तहसीलदार में परसेंटेज का रिक्वायरमेंट 50% है, बाकी किसी भी इसके अंदर पोस्ट में नहीं है। और यहाँ पर भी कोई ग्रेजुएशन वाला अप्लाई कर सकता है, बीए बीकॉम बीएससी बीटेक कुछ भी कर सकता है, बस 50% मार्क्स उसके आने चाहिए, ठीक है। इसके अलावा हम लोग आते हैं, हाँ, फाइनल ईयर के बच्चे इसमें से किसी पोस्ट को अप्लाई नहीं कर सकते, जो ग्रेजुएट है या ट्वेल्थ पास है वही अप्लाई करेंगे।
नेक्स्ट पे हम लोग आते हैं, जेई के लिए कोई भी डिप्लोमा जिसके पास हो सिविल के अंदर वो अप्लाई कर सकता है। सर्वेयर के अंदर या तो डिप्लोमा हो या तो दो साल का आपका नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट हो किसके अंदर, सर्वेइंग के अंदर, तो आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। योग्य एजुकेशन प्लस एक्सपीरियंस में आपको चाहिए दो साल का सर्वे वर्क, ये डिग्री और दो साल का सर्वे वर्क जिसने किया अप्लाई कर सकता है। अब हम लोग आते हैं पटवारी के अंदर, जिसको बहुत बच्चे पसंद करते हैं इस नौकरी को, कोई ग्रेजुएट अप्लाई कर सकता है पटवारी वाली पोस्ट को, ठीक है, बहुत अच्छी पोस्ट है, इसको कोई अप्लाई कर सकता है। ट्वेल्थ पास के लिए एक लौती पोस्ट पे हम लोग आ जाते हैं हम लोग, जो कि है जूनियर सेक्रेटेरियल असिस्टेंट। इसको कोई भी ट्वेल्थ पास अप्लाई कर सकता है, डिग्री की और कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, बस ट्वेल्थ पास चाहिए। साइंस से हो, कॉमर्स से हो, परसेंटेज कुछ भी हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, अप्लाई आप कर सकते हो। बस टाइपिंग स्पीड की रिक्वायरमेंट है पैंतीस वर्ड पर मिनट इंग्लिश में चाहिए, तीस वर्ड पर मिनट आपकी हिंदी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए बस, और कोई भी इसके अंदर रिक्वायरमेंट नहीं है आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन के ऊपर, ठीक है। तो ये हो गया एजुकेशन क्वालिफिकेशन हमारा सारा का सारा खत्म। इसके अंदर एक डाउट आपका बचेगा फाइनल ईयर के बच्चे वाला, तो शायद मैंने बता ही दिया है कि वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं, जो ग्रेजुएट है वही अप्लाई कर सकते हैं। चलिए अब हम आ जाते हैं एग्जामिनेशन पैटर्न के ऊपर कि आखिर भाई कौन से प्रोसेस से गुजर के यहाँ पे नौकरी लगने वाली है। तो यहाँ पे सब के सब पोस्ट का अलग अलग पैटर्न है यार, देखो क्या क्या पैटर्न है। सबसे पहले अकाउंट ऑफिसर का सिर्फ एक एग्जामिनेशन है और इंटरव्यू है, बाकी किसी पोस्ट में कोई इंटरव्यू नहीं है, ठीक है। बाकी आपका इस एएसओ के अंदर, पटवारी के अंदर और इस पोस्ट में असिस्टेंट के अंदर, बस इसके अंदर प्रीलिम्स और मेंस का पैटर्न है, बाकी किसी के अंदर भी आपका प्रीलिम्स और मेंस वाला पैटर्न नहीं है। चलिए अब इस पैटर्न को डिटेल में देखते हैं। हाँ, वन बाई थर्ड के नेगेटिव मार्किंग है इसके अंदर, कोई भी आप रिटन टेस्ट दे रहे हो वन बाई थर्ड के नेगेटिव मार्किंग आपकी है। चलिए हम लोग आ जाते हैं नेक्स्ट के ऊपर। नेक्स्ट आप लोग देखो हमारा डिटेल में क्या क्या एग्जामिनेशन पैटर्न है। सबसे पहले अकाउंट ऑफिसर का आप लोग देख लो। अकाउंट ऑफिसर के अंदर क्या है, दो घंटे का पेपर होगा, 120 मार्क्स का, 120 आपके क्वेश्चन होंगे। क्वेश्चन में सबसे पहला पार्ट देख लो, रीजनिंग होगा, यहाँ पे मैं लाइन खींच देता हूँ, रीजनिंग होगा, क्वांट होगा, जनरल अवेयरनेस होगा, इंग्लिश होगा। ये आपका पेपर तो होगा, लेकिन इसके अंदर मोस्टली हिस्सा आपका अकाउंट्स का होगा, कॉस्ट अकाउंटिंग होगी, फाइनेंशियल अकाउंटिंग होगी। जो इसका सिलेबस है ना, आपको सिलेबस अभी नहीं बताऊंगा, नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, वो सिलेबस का पार्ट इसके अंदर आएगा 120 क्वेश्चन में सबसे ज़्यादा, और इसका पार्ट कम होगा। इसको डिटेल में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, लेकिन ये आपको समझ में आया। अभी हम लोग सेकंड पोस्ट के बारे में बात नहीं करेंगे, बाकी पोस्ट के बारे में बात करेंगे, क्योंकि इसका और बाकी पोस्ट का पैटर्न एकदम सेम है। यहाँ पर आ जाओ, नंबर टू के बारे में बात करेंगे, लेकिन नंबर थ्री से नंबर सेवन तक में एकदम सेम है। सेम 120 क्वेश्चन, दो घंटा 120 मिनट आपको मिलेगा और 120 मार्क्स का आपका होगा। और इसके अंदर रीजनिंग से लेकर के इंग्लिश वाले जो आपके पेपर है ये होंगे, और बाकी आपके जो स्पेसिफिक क्वेश्चन है ना, जैसे असिस्टेंट के, लीगल असिस्टेंट वाला, नायब तहसीलदार के अंदर जैसे हिंदी वाला आपका क्वेश्चन होगा, तो ऐसे आपके इसके अंदर सेम होगा कि इसके अंदर जो इसके जो डिग्री के रिक्वायरमेंट है उसके क्वेश्चन इसके अंदर आएंगे, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया इन सारी पोस्ट का। अब हम लोग आ जाते हैं उन पोस्ट के बारे में जिसका आप लोग इंतजार कर रहे हो, जिसके अंदर में से सबसे नंबर वन पे असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर। तो इसका सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं स्टेज वन, जो कि इसका प्रीलिम्स एग्जामिनेशन है। स्टेज वन के अंदर आप देख लो इंटेलिजेंस का यानी रीजनिंग का आपका, जनरल अवेयरनेस, क्वांट और इंग्लिश, सबके आपके पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन, पचास पचास मार्क्स, यानी एक क्वेश्चन दो नंबर का है।
आपको टोटल 200 मार्क्स का पेपर होगा, 100 क्वेश्चन है, सॉल्व करने के लिए आपको एक घंटा मिलेगा। ये एग्जैक्टली आपका एसएससी सीजीएल के जैसा होगा, कोई इसके अंदर अंतर आपको नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। स्टेज वन ये हो गया, जो उसको पास कर लेगा वो आएगा स्टेज टू के अंदर। स्टेज टू के अंदर आप लोग देखो, इसके अंदर आपके सेक्शन में डिवाइडेड है, वन टू थ्री, आपको सारे सेक्शन में अलग अलग से पास होना है, ठीक है। ये आपका पेपर एक ही दिन हो जाएगा, ये आपका सेक्शन वन एक ही दिन हो जाएगा और ये आपका अलग दिन होगा। यहाँ पर आप आ जाओ, मैथ के अंदर तीस क्वेश्चन नब्बे मार्क्स, रीजनिंग के अंदर तीस क्वेश्चन नब्बे मार्क्स, सॉल्व करने के लिए एक घंटा मिलेगा। इस सेक्शन में आपको अलग से पास होना है सेक्शन वाइज। इसके अंदर आपको इंग्लिश में पैंतालीस क्वेश्चन, पच्चीस क्वेश्चन आपका जनरल अवेयरनेस में, तो one thirty five marks, seventy five marks, एक घंटा आपको मिलेगा इसको सॉल्व करने के लिए। इसके अंदर भी आपको अलग से पास होना है, अलग से इंडिविजुअल पास होने की जरूरत नहीं है, टोटल सेक्शन में मिला करके पास होना है इस एक घंटे के अंदर। उसके बाद कंप्यूटर के बीस क्वेश्चन साठ मार्क्स, सॉल्व करने के लिए आपको पंद्रह मिनट मिलेगा। और पंद्रह मिनट का आपका ये डाटा एंट्री टास्क है, ये बहुत आपका सिंपल होता है। नॉर्मल आपका कंप्यूटर का नॉलेज बेसिक अगर आपका क्लियर है तो आप इसको कर लोगे, कोई इसके अंदर ज़्यादा इसमें घुसने की जरूरत नहीं है, बहुत बेसिक होता है। ये आपका सब एक ही दिन में हो जाएगा, ठीक है। स्टेज टू जो इसको पास कर लेगा बस आपका सिलेक्शन में आप आगे बढ़ जाओगे। बाकी इन सबका भी मैंने आपको बता दिया है। नेक्स्ट हम लोग आ जाते हैं पटवारी के अंदर। पटवारी में भी आपका स्टेज वन स्टेज टू है, ठीक है। पटवारी का हाँ आपको बता दूं, अगर आप लोग को स्पीड से थोड़ी प्रॉब्लम है, आप बैंकिंग वैंकिंग देते नहीं हो, स्पीड से बहुत प्रॉब्लम है, एसएससी में भी डर लगने लग गया क्योंकि उसके अंदर भी साठ मिनट में सौ क्वेश्चन है और इसके भी पहले पोस्ट में साठ मिनट में सौ क्वेश्चन थे, तो भाई पटवारी वाली पोस्ट है आपके लिए। इसके अंदर एक लौती ये पोस्ट है जिसके अंदर प्रीलिम्स के अंदर ही दो घंटे मिलेंगे आपको सॉल्व करने के लिए, तो टाइमिंग का बहुत प्रॉब्लम इसके अंदर नहीं है। एक सौ बीस क्वेश्चन एक सौ बीस मार्क्स सॉल्व करने के लिए भी एक सौ बीस मिनट मिलने वाले हैं। तो इसका प्रीलिम्स का देख लेते हैं। इसके अंदर जनरल अवेयरनेस, रीजनिंग आपका, अर्थमेटिकल, न्यूमेरिकल यानी क्वांटा का पार्ट हो गया आपका, हिंदी और इंग्लिश दोनों की लैंग्वेज इसके अंदर आपको आनी चाहिए, दोनों भाषा आनी चाहिए, और बेसिक कंप्यूटर नॉलेज, ये आपका प्रीलिम्स का है। मेंस का भी आपका ऑलमोस्ट सेम है, जनरल अवेयरनेस, रीजनिंग का, arithmetical, numerical ability, English language, comprehension आपका होगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों का आपको लैंग्वेज होना चाहिए, आना चाहिए। हिंदी और उर्दू में से आपका यहाँ पर ऑप्शन है, प्रीलिम्स में नहीं, मेंस में आपका ऑप्शन है हिंदी और उर्दू में से, ठीक है। इसके बाद बेसिक कंप्यूटर का भी आपका चाहिए, दो सौ क्वेश्चन दो सौ मार्क्स सॉल्व करने के लिए आपको दो घंटा मिलेगा। तो ये आपका बहुत सिंपल हो गया पटवारी का, यही था आपका पटवारी का पैटर्न। नेक्स्ट हम लोग आ जाते हैं जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट के ऊपर, जो कि ट्वेल्थ पास वाली पोस्ट है। इसके अंदर आप लोग देखो, मैं स्क्रीन से हट जाता हूँ, हाँ, इसके अंदर आप लोग देखो ये ध्यान से, सेम आपका जो ऊपर वाला पैटर्न था ना एएसओ वाला, सेम उसके जैसा आपका प्रीलिम्स का पैटर्न इसका है। रीजनिंग का, अवेयरनेस का, क्वांट का और इंग्लिश के 25-25 क्वेश्चन, 25-25 मार्क्स, सो 200 मार्क्स का 100 क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको एक घंटा मिलेगा। स्टेज टू का पैटर्न भी सेम है ऑलमोस्ट, देख लो आप यहाँ पे मैथ है और रीजनिंग है आपका इंग्लिश के अंदर। अंतर कहाँ पे आएगा, इंग्लिश में 120 नंबर है, वहाँ 35 नंबर था, जो ये 120 नंबर आपका कम हुआ है ना, 15 नंबर यहाँ पर दे दिया है आपका, कंप्यूटर में 15 नंबर जोड़ दिया है।
ठीक है, ये 45 मार्क्स का आपका हो गया, 30 मार्क्स का वहाँ पर था। बाकी आप देख लो आपके सामने है, एकदम सेम पैटर्न है, बस अंतर आएगा यहाँ पे आपका टाइपिंग टेस्ट लेंगे 30 वर्ड पर मिनट, 35 वर्ड पर मिनट के हिसाब से, डिपेंडिंग अपॉन कि आपने क्या भाषा चुना है। फॉर्म भरते वक्त ध्यान से आप भाषा चुनना, इंग्लिश चुनोगे आप, सॉरी इंग्लिश चुनोगे आप तो इंग्लिश आपको वहाँ पे देना पड़ेगा टाइपिंग टेस्ट, हिंदी चुनोगे तो आप हिंदी आपको देना पड़ेगा। बाकी ये पूरा का पूरा जो पेपर है हिंदी इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में अवेलेबल है। ठीक है, ये आपका हो गया। कुछ आपके डाउट है वो क्लियर कर देता हूँ। हाँ, कोई ग्रेजुएट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है, फाइनल ईयर के बच्चे अप्लाई नहीं कर सकते हैं, स्टूडेंट सारे पोस्ट के लिए चाहे तो अप्लाई कर सकता है, बोथ मेल और फीमेल इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, फिजिकली हैंडीकैप्ड बच्चों को मिला करके। ठीक है, सिंगल किताब, किताब और सिलेबस के बारे में हम लोग बात करेंगे बाद में। ठीक है, इसके अलावा आपको पता चली गया है, आपने देख लिया पैटर्न इसका कितना ज़्यादा मुश्किल है। तो इतने ज़्यादा मुश्किल पैटर्न के लिए आपको कोर्स अगर चाहिए तो मैं आपको बता चुका हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप उस कोर्स को परचेस कर सकते हो। बेस्ट कोर्स है मार्केट में, उससे अच्छा कोर्स है ही नहीं, कोर्स ही अवेलेबल नहीं है यार, तो क्या ही आप लोगे। तो one of the best courses में से एक है। तो I think सारे डाउट को मैंने क्लियर कर दिया है। अगर इस वीडियो पे अच्छा व्यू आता है, इस वीडियो का प्यार देते हो, लाइक करते हो, कमेंट करते हो अच्छे अच्छे, तो इसका नेक्स्ट वीडियो आएगा जिसमें मैं बाकी सारे डिटेल आपको बताऊंगा, बताऊंगा कि इसमें से कौन सी पोस्ट को आपको अप्लाई करना है जिसमें आपको सिलेक्शन का चांसेस सबसे ज़्यादा हो। ठीक है, तो इन सारी चीज़ों पे हम डिस्कशन करने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसके अलावा कट ऑफ भी देखेंगे, पैटर्न देखेंगे, हर एक चीज़ पे बात करेंगे। तो ठीक है, आज के वीडियो में इतना ही था, बस ये था आज के वीडियो में। I hope आपको इस वीडियो से फ़ायदा मिला होगा। फ़ायदा मिला तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें अपने डाउट को, और अगर आपको ऐसे और वीडियो देखने होंगे तो आप इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.